बजरंग दल के कार्यकरता फिल्म की रिलीज का विरोध कर रही है और मल्टिप्लेक्स और सिनेमा का विरोध मुवी के पोस्ट फार लगाए आग थियेटर में फिल्म नहीं चलने देने की चेताबनी इंडिया फिल्म रिव्यू स्वागत है चलिए हम आगे बताते हैं संपू से उतार कर और उसे फार कर उसमें आग लगा दी मध्यप्रदेश के बढ़वानी में शाहरुक खान की फिल्म पठान के पोस्ट जलाने का मामला सामने आया है विश्व हिंदू परिशद और बजरंग दल के कार्यकरताओं ने सिनेमा हाल पहुंचकर शाहरुक खान की फिल् जो रिलिज हुई है यहां पर मौल के अंदर और पूरे बारत में हुई है तो बजरंग दल इसका ब्रोध कर रहा है जो है कि उसके अंदर जो आपत्ती जनग भगवा का अपमान किया गया है और जो भगवा पेन के जावनी भी दी के अगर थियेटर में मूवी लगी तो उ चिनेमा हॉल से उतार कर और उसे फार कर उसमें आग लगा दी। इस दोरान कार्यकरताओं ने नारेबाजी करते हुए जमकर हंगामा किया साथ ही फिल्म अभिनेता शाहरुक खान को ले कर अभ़ध नारेबाजी भी की। हिंदू संगठन के कार्यकरताओं ने टौकीज में फिल्म रिलीज ना होने की चेताबनी भी दी। बजरंग दल के जिला संगठन मंत्री नरेंद्र परमार ने कहा कि हमने फिल्म रिलीज ना होने की टौकीज मालिक को चेताबनी दी है, वहीं थियेटर मालिक ने भी हमें आश्वासन दिया है कि फिल्म को रिलीज नहीं करेंगे. बावजूद इसके अगर फिल्म रिलीज होती है तो हम उग्रप्रदर्शन करेंगे. इस दोरान बड़ी संख्या में बजरंग दल के साथ ही विहीप के कार्यकरता भी मौजूद रहे. बता देएं, प्रधनमंत्री खुद अपने मंत्रियों को निर्देश दे चुके हैं कि वे किसी भी फिल्म को लेकर किसी तरह की बयानबाजी न करें. जिसके बाद प्रधेश के ग्रह मंत्री नरोत्तम मिश्रा का रुख भी बदल गया और उन्होंने भी शाहरुक खान या पठान मूवी को लेकर चुपी साधी है. बावजूद इसके हिंदू संगठन और संगठन के कार्यकरता पठान मूवी का विरोध करते नजर आ रहे है बावजूद आ रहे हैं